हेलो फ्रेंड्स, मैं मुकेश, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हम लोग पियाजे, कोहलबर्ग, वाइगोत्स्की के संबंधित क्वेश्चन देख रहे थे। तीस क्वेश्चन हम लोग देखे थे। आज हम लोग तीस से आगे देखेंगे, तीस से इकतीस से लेकर के आज हम लोग सिक्सटी क्वेश्चन तक देखेंगे, है ना। इसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपको पिछले 10सालों में CTET के एग्ज़ाम में पूछे गए हैं, CTET हो या कोई अदर स्टेट का टेट हो ना, उसमें पूछा गया है। तो चलिए हम लोग इसको देखते हैं। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप सभी के लिए जुलाई 2020 CTET के लिए, क्योंकि हमेशा एग्जाम में क्वेश्चन रिपीट होते रहते हैं। अगर इतना आप लोग कर लेते हैं जितना मैं 1000 क्वेश्चन इसमें बाल विकास में करवाऊंगा, तो आपका लगता है एक भी क्वेश्चन छूटने वाला नहीं है, है ना। तो चलिए देखते हैं, इसको स्टार्ट करते हैं दोस्तों। आज का 31 नंबर क्वेश्चन है। 31 क्वेश्चन है कि पियाजे के अनुसार 2 से 7 वर्ष के बीच का एक बच्चा संज्ञानात्मक विकास की अवस्था में है। कौन सी अवस्था में है? तो 31 का क्या हो जाएगा? 31 का क्या हो जाएगा दोस्तों? आप लोग फटाफट आंसर देते चलिएगा, मैं क्वेश्चन और आंसर बताते चलूँगा, मैं ऑप्शन सारा नहीं पढ़ूंगा, वीडियो काफ़ी लंबा हो जाता है, ठीक है। तो 31 का आंसर हो जाएगा डी नंबर, पूर्व संक्रियात्मक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 32 नंबर। 32 क्वेश्चन है कि अमूर्त वैज्ञानिक चिंतन के लिए क्षमता का विकास निम्नलिखित अवस्थाओं में से किसकी एक विशेषता है? तो क्या हो जाएगा बत्तीस का, बत्तीस का आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर, औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों थर्टी, थर्टी थ्री नंबर, एक बच्चा तर्क प्रस्तुत करता है। एक बच्चा तर्क प्रस्तुत करता है, आप यह मेरे लिए करें, मैं वह आपके लिए करूंगा। यह बच्चा कोहलबर्ग की नैतिक तर्कना की किस अवस्था के अंतर्गत आएगा? CTET 2015 में पूछा गया क्वेश्चन है। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों सी नंबर, अच्छा लड़का अच्छी लड़की अभिमुखीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 34 नंबर, मानसिक संरचनाओं, मानसिक संरचनाओं जो चिंतन के निर्माण के प्रखंड हैं, इनके लिए पियाजे ने किस शब्द का प्रयोग किया है? तो 34 का हो जाएगा स्कीमा, यानी अवधारणाएं शब्द का प्रयोग किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपका 35 नंबर, वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चे स्वयं से क्यों बोलते हैं? बच्चे स्वयं से क्यों बोलते हैं? तो 35 का आंसर हो जाएगा आपका बी नंबर, बच्चे अपने कार्य को दिशा देने के लिए बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 36 नंबर, 36 क्वेश्चन है, कोहलबर्ग ने प्रस्तुत किए हैं, क्या प्रस्तुत किए हैं? 36 का आंसर हो जाएगा डी नंबर, नैतिक विकास के चरण, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 37 नंबर, जिन पियाजे के द्वारा संरक्षण के प्रत्यय प्रत्यय से तात्पर्य है, क्या तात्पर्य है? 37 का हो जाएगा सी नंबर, कुछ भौतिक गुणधर्म वही करते हैं चाहे बाहरी आकृतियां बदल जाए। तो 37 क्या हो जाएगा? सी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 38 नंबर, मैं थोड़ा छोटा कर दूं ताकि आपको पूरा दिख सके। तो 37 का क्वेश्चन है, लॉरेंस कोहलबर्ग ने लॉरेंस कोहलबर्ग की अपने अध्ययन की नैतिक तर्क के सिद्धांत की अनेक बातों के लिए आलोचना की जाती है। इस आलोचना के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, है ना? सही कथन आपको बताना है। CTET 2016 में पूछा गया क्वेश्चन है। तो इसका आंसर हो जाएगा 38 का, आप लोग पॉज करके ऑप्शन देख लीजिएगा, उसके बाद आंसर देखिएगा, है ना। तो 38 का हो जाएगा आपका ए नंबर, कोहलबर्ग ने अपने अध्ययन को मूलतः पुरुषों के नमूने पर आधारित रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपका 39 नंबर, कोहलबर्ग के अनुसार किस अवस्था में नैतिकता बाह्य बाह्य कारकों द्वारा निर्धारित होता है? बाह्य कारकों द्वारा निर्धारित होता है। 39 का हो जाएगा ए नंबर, पूर्व पारंपरिक अवस्था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 40, पियाजे के पियाजे के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत में अमूर्त तर्क एवं परिपक्व नैतिक चिंतन किस अवस्था की विशेषताएं हैं? यूपी टेट 2016 में ये पूछा गया क्वेश्चन है। तो 40 का आपका हो जाएगा आंसर नंबर सी नंबर, औपचारिक संक्रिया अवस्था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 41, खाली स्थान यहाँ आपको फिल करना है। किसके अनुसार इदम अहम पराहम, इदम अहम पराहम व्यक्तित्व के तीन घटक हैं, किसके अनुसार? तो 41 का हो जाएगा डी नंबर, फ्रायड के अनुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों 42 नंबर, आवश्यकता का पदानुक्रम सिद्धांत खाली स्थान पर भरना है आपको, किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? आवश्यकता का पदानुक्रम सिद्धांत, तो क्या हो जाएगा 42 का बी नंबर, मैस्लो के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। देखिए CTET 2016 में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 43 नंबर, यहाँ भी खाली स्थान आपको भरना है, है ना। किसने सामूहिक अचेतन का संप्रत्यय दिया है? सामूहिक अचेतन का संप्रत्यय किसने दिया है? तो 43 का हो जाएगा ये नंबर, यानी युंग ने दिए हैं सामूहिक अचेतन का संप्रत्यय। नेक्स्ट क्वेश्चन 44 नंबर, अंगूर खट्टे हैं, ये किसका उदाहरण है? तो 44 का आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर, यौक्तिकरण का उदाहरण है। CTET सब 2016 में पूछा गया क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 45 नंबर, 45 क्वेश्चन है, कोहलबर्ग के अनुसार शिक्षक बच्चों में नैतिक मूल्य का विकास करता है, है ना, नैतिक मूल्य का विकास कर सकता है। यूपी टेट 2015 में पूछा गया है। 45 का आंसर हो जाएगा आपका ए नंबर, नैतिक मुद्दों पर आधारित चर्चाओं में उन्हें शामिल करके। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 46 नंबर, 46 क्वेश्चन है, पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास के किस चरण पर बच्चा वस्तु अस्थायित्व को प्रदर्शित करता है? बच्चा वस्तु अस्थायित्व को किस चरण पे प्रदर्शित करता है? तो 46 का हो जाएगा आपका ए नंबर, मूर्त संक्रियात्मक चरण पे। CTET 2012 में पूछा गया था क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 47, 47 इसको थोड़ा छोटा कर लूँ, हाँ 47 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों कि बच्चे के बारे में, बच्चे के बारे में निम्नलिखित कथनों में से किस कथन से वाइगोत्स्की सहमत होते हैं ना। वाइगोत्स्की कौन से कथन से सहमत है? CTET 2015 में पूछा गया था। 47 का आंसर हो जाएगा आपका डी नंबर, बच्चे समवयस्कों और वयस्कों के साथ सामाजिक अंतःक्रियाओं के माध्यम से सीखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपका 48 नंबर, वाइगोत्स्की के अनुसार, वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चे स्वयं से क्यों बोलते हैं? CTET 2015 में पूछा गया था। 48 का हो जाएगा बी नंबर, बच्चे अपने कार्य को दिशा देने के लिए बोलते हैं। ये देखिए क्वेश्चन पीछे भी पूछा गया था, है ना, और CTET 2015 में भी पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 49 नंबर, बच्चे के संज्ञानात्मक विकास को सबसे अच्छे तरीके से कहाँ परिभाषित किया जा सकता है? कहाँ परिभाषित किया जा सकता है? तो 49 का क्या हो जाएगा बी नंबर, विद्यालय एवं कक्षा में परिभाषित किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 50 नंबर, 50 नंबर क्वेश्चन है, किस मनोवैज्ञानिक के अनुसार सीखने का मतलब ज्ञान का निर्माण करना है? कौन से वैज्ञानिक के अनुसार? तो 50 का क्या हो जाएगा बी नंबर, यानी पियाजे के अनुसार सीखने का मतलब है ज्ञान का निर्माण करना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 51 नंबर। दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ दोस्तों एक लाइक जरूर कीजिए, और अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, ताकि जो भी वीडियो आवे उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आप आराम से तैयारी कर सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 51, घटना और वस्तुओं के बारे में एक बच्चा तार्किक रूप से सोच सकता है, पियाजे के चरणों के संबंध में सही कथन है। सही कथन कौन सा है? तो 51 का क्या हो जाएगा आपका आंसर सी नंबर, मूर्त संचालन प्रक्रिया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 52 नंबर, वाइगोत्स्की वाइगोत्स्की बच्चों के सीखने में निम्नलिखित में से किस कारक की महत्वपूर्ण भूमिका पर बल देते हैं? CTET जनवरी 2012 में पूछा गया था दोस्तों, किस पे बल देते हैं? तो 52 का क्या हो जाएगा आपका ए नंबर, यानी सामाजिक पे बल देते हैं। कौन? तो वाइगोत्स्की। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 53 नंबर, 53 क्वेश्चन है, कोहलबर्ग के अनुसार शिक्षक बच्चों में नैतिक मूल्यों का विकास कर सकता है, है ना। CTET जनवरी 2012 में पूछा गया था, कौन से विकास कर सकते हैं? तो 53 का क्या हो जाएगा डी नंबर, नैतिक मुद्दों पर आधारित चर्चाओं में उन्हें शामिल करके नैतिक मूल्य का विकास कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 54, 54 नंबर क्वेश्चन है, पियाजे के अधिगम के संज्ञानात्मक सिद्धांत के अनुसार वह प्रक्रिया जिसके द्वारा संज्ञानात्मक संरचना को संशोधित किया जाता है, खाली स्थान क्या कहलाता है? वो क्या कहलाता है? यहाँ पे क्या फिलअप करना है? CTET 2012 में पूछा गया था। 54 का हो जाएगा आपका सी नंबर, वो क्या कहलाता है दोस्तों? समावेशन कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 55, 55 नंबर क्वेश्चन में आपको दिया गया है, लॉरेंस कोहलबर्ग के द्वारा प्रस्तावित निम्नलिखित चरणों में से प्राथमिक विद्यालयों के बच्चे किन कारणों का अनुसरण करते हैं? कारण आपको बताना है कौन-कौन से कारण का अनुसरण करते हैं, है ना। यहाँ ए बी सी डी दिया गया है, 1 2 3 4 में कौन सा अनुसरण करते हैं? तो क्या हो जाएगा 55 का ए नंबर, यानी 2 और 1 अनुसरण करते हैं। मतलब 2 में क्या था? व्यक्तिकता और विनिमय, और 1 में है आज्ञा पालन और दंड उन्मुखीकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपका 56 नंबर, पियाजे मुख्यतः, यहाँ फिल इन दी ब्लैंक कर, करना है, मुख्यतः किसके क्षेत्र में योगदान के लिए जाने जाते हैं? कौन से क्षेत्र में योगदान के लिए जाने जाते हैं पियाजे? तो 56 का हो जाएगा बी नंबर, ज्ञानात्मक विकास के क्षेत्र में योगदान के लिए जाने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपका 57, 57 नंबर क्वेश्चन है, बड़ा क्वेश्चन है, इसको मैं थोड़ा छोटा कर दूं ताकि आपको पूरा दिख सके। तो 56 और 7 नंबर क्वेश्चन है कि बच्चों के व्यवहार को समझने के लिए विद्यार्थियों के घर के वातावरण का महत्वपूर्ण स्थान है तथा इससे प्राप्त सूचना को प्रभावशाली शिक्षा शास्त्र के निर्माण से जोड़ा जा सकता है। यह तथ्य अधिगम के किस सिद्धांत से संबंधित है? किस सिद्धांत से संबंधित है? CTET में पूछा गया 2014 में। 57 का आपका आंसर हो जाएगा सामाजिक रचनावादी से यह सिद्धांत संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपका 58 नंबर, 58 क्वेश्चन है, संज्ञानात्मक विकास निम्न में से किसके द्वारा होता है? संज्ञानात्मक विकास किसके द्वारा होता है? तो 58 का हो जाएगा सी नंबर, एक समृद्ध और विविधापूर्ण वातावरण उपलब्ध करा करके संज्ञानात्मक विकास को किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 59, रिया, 59 क्वेश्चन है कि रिया कक्षा पिकनिक तय करने हेतु ऋषभ से सहमत नहीं है। वह सोचती है कि बहुमत को अनुकूल बनाने के लिए नियमों का संशोधन किया जा सकता है। यह सहपाठी विरोध पियाजे के अनुसार निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? किससे संबंधित है? 59 का क्या हो जाएगा? डी नंबर, सहयोग की नैतिकता से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन और आज का ये लास्ट क्वेश्चन, कल हम लोग देखेंगे फिर 61 से 90 तक मोस्ट इंपॉर्टेंट पियाजे, कोहलबर्ग, वाइगोत्स्की संबंधित क्वेश्चन है ना। तो आज देखते हैं आज का लास्ट क्वेश्चन 60 नंबर क्वेश्चन है, एक वर्ष तक के शिशु यानी बच्चा जब आँख, कान व हाथों से सोचते हैं तो निम्नलिखित में से कौन सा स्तर शामिल होता है? CTET 2014 में पूछा गया था, कौन सा स्तर शामिल होता है? तो 60 का क्या हो जाएगा? सी नंबर, इंद्रिय जनित गामक स्तर, उसको क्या कहते हैं? इंद्रिय जनित गामक स्तर। तो दोस्तों ये था हमारा आज का तीस क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम जो एग्जाम में पूछे गए हैं। चलिए फिर कल हम लोग मिलते हैं, तब तक के लिए आप लोग अच्छे से तैयारी करते रहिए। जय हिंद, जय भारत।